नमस्कार, मैं हूं नेहा साहिन, Bihari news में आपका स्वागत है। आज है 19 सितंबर, दिन गुरुवार। खबरों की ओर बढ़ने से पहले सबसे पहले नजर डालते हैं सुर्खियों पर। एसीएस सिद्धार्थ का नया फरमान, Bihar में सरकारी स्कूलों की होगी रैंकिंग, नवंबर और मार्च में जांचा जाएगा स्कूलों की गुणवत्ता। है बेरोजगार तो बकरी पालन कर बनिए आत्मनिर्भर, समेकित बकरी एवं भेड़ विकास योजना का उठाए लाभ, ऐसे करें ऑनलाइन apply. शिक्षकों की ट्रांसफर पोस्टिंग पर शिक्षा मंत्री का बड़ा ऐलान, इसी माह शुरू हो सकता है ट्रांसफर पोस्टिंग की प्रक्रिया, Bihar के शिक्षकों को मिलेगी बड़ी राहत। त्योहारों पर घर जाना होगा आसान, रेलवे चलाएगी स्पेशल ट्रेन, ये 6 अक्टूबर से होगा ट्रेनों का संचालन। फिर से कॉमेडी में वापसी कर रहे हैं अक्षय कुमार, अक्षय के साथ ही मूवी में अपने अंदाज का तड़का लगाएंगे बिहारी अभिनेता पंकज त्रिपाठी। भारत और बांग्लादेश टेस्ट सीरीज आज चेन्नई में सुबह साढ़े नौ बजे से शुरू होगा मैच। मैच को लेकर फैंस में जबरदस्त उत्साह। अब खबरें विस्तार से। संघ लोक सेवा आयोग यानी यूपीएससी ने इंजीनियरिंग सेवा परीक्षा 2025 का नोटिफिकेशन जारी कर दिया है। आवेदन की प्रक्रिया बीते 18 सितंबर से शुरू है और आवेदन की अंतिम तारीख है 8 अक्टूबर 2024। इस भर्ती प्रक्रिया के तहत सिविल, मैकेनिकल, इलेक्ट्रिकल और इलेक्ट्रॉनिक्स एंड टेलीकम्युनिकेशंस इंजीनियरिंग के लिए ग्रुप ए और बी के 232 पदों पर भर्ती की जाएगी। परीक्षा की प्रारंभिक तिथि 8 फरवरी 2025 है। अभ्यर्थियों के पास इंजीनियरिंग में डिग्री होनी चाहिए। उम्र सीमा 21 से 30 वर्ष निर्धारित है, जिसमें विशेष श्रेणियों के लिए छूट भी है। इच्छुक उम्मीदवार हमारे स्क्रीन पर दिखाए गए वेबसाइट पर जाकर आवेदन कर सकते हैं। Bihar सरकार ने सरकारी स्कूलों में शिक्षा की गुणवत्ता को बढ़ाने के लिए एक महत्वपूर्ण कदम उठाया है। अब हर साल सरकारी स्कूलों की रैंकिंग नवंबर और मार्च में की जाएगी। शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव एस सिद्धार्थ ने सभी जिला शिक्षा पदाधिकारियों को इस नई व्यवस्था के बारे में भी आदेश जारी कर दिया है। रैंकिंग का मूल्यांकन विभिन्न मानकों पर आधारित होगा, जिसमें शिक्षण और अधिगम संसाधनों का उपयोग, स्वच्छता और सह पाठ्यक्रम गतिविधियां शामिल हैं। ये रैंकिंग शिक्षकों के वार्षिक प्रदर्शन मूल्यांकन रिपोर्ट में भी शामिल की जाएगी, जिससे ये सुनिश्चित किया जाएगा कि सभी शिक्षकों और स्कूलों की गुणवत्ता में सुधार हुआ है या नहीं। Bihar में शिक्षकों की ट्रांसफर पोस्टिंग को लेकर लंबे समय से चले आ रहे सवालों के बीच शिक्षा मंत्री सुनील कुमार ने बीते दिन बड़ा बयान दिया है। उन्होंने बताया कि इस महीने के अंत से शिक्षकों की ट्रांसफर पोस्टिंग की प्रक्रिया जो है शुरू हो जाएगी। मंत्री ने यह भी बताया कि कुल पाँच लाख पचहत्तर हजार शिक्षकों की पोस्टिंग होनी है और सभी शिक्षकों के लिए ट्रेनिंग की व्यवस्था भी की जाएगी। शिक्षा मंत्री ने स्पष्ट किया कि जो शिक्षक सक्षमता परीक्षा पास कर चुके हैं उनकी ट्रेनिंग का भी प्रबंध किया जाएगा।
त्योहारों के मौसम को देखते हुए भारतीय रेलवे ने स्पेशल ट्रेनें चलाने का फैसला किया है। इन स्पेशल ट्रेनों का संचालन 6 अक्टूबर से शुरू होगा और ये विशेष रूप से दिल्ली से विभिन्न गंतव्यों के लिए चलाई जाएंगी। नई दिल्ली से श्री माता वैष्णो देवी कटरा स्पेशल ट्रेन 6 अक्टूबर से 17 नवंबर तक चलेगी। आनंद विहार टर्मिनल से अयोध्या छावनी स्पेशल ट्रेन 7 अक्टूबर से 18 नवंबर तक, पुरानी दिल्ली से वाराणसी स्पेशल ट्रेन 24 अक्टूबर से 16 नवंबर तक चलने वाली है। वहीं पुरानी दिल्ली से दरभंगा स्पेशल ट्रेन 26 अक्टूबर से 16 नवंबर तक और आनंद विहार टर्मिनल से जोगबनी स्पेशल ट्रेन 29 अक्टूबर से 12 नवंबर तक चलाई जाएगी। Ayesha S Aiman का जन्म 19 सितंबर उन्नीस सौ छियानवे को Bihar के नवादा जिले में हुआ था। Ayesha S Aiman एक भारतीय अभिनेत्री हैं, मॉडल, सौंदर्य प्रतियोगिता के खिताब जीत चुकी हैं। उन्हें मिस इंडिया इंटरनेशनल 2015 का ताज पहनाया गया और उन्होंने टोक्यो जापान में आयोजित मिस इंटरनेशनल 2015 प्रतियोगिता में भारत का प्रतिनिधित्व किया। उन्होंने राष्ट्रीय पुरस्कार विजेता निर्देशक मधुर भंडारकर की बॉलीवुड फिल्म इंडिया लॉकडाउन से अपने करियर की शुरुआत की थी और Bihar का नाम रोशन कर रही हैं। मिस इंडिया रह चुकी आयशा देश और विदेश के कई ब्रांड की ब्रांड एम्बेसडर भी हैं। शाहरुख खान, महेंद्र सिंह धोनी से लेकर जैकलिन फर्नांडिस के साथ भी उन्होंने काम किया है। Bihar राज्य के युवक, युवती, किसान, उद्यमियों के लिए एक रोजगार का सुनहरा अवसर है। अगर आप बकरी पालन करना चाहते हैं तो समेकित बकरी एवं भेड़ विकास योजना का लाभ उठा सकते हैं। इसके लिए हमारे स्क्रीन पर दिखाए गए वेबसाइट पर जाकर आवेदन करना होगा। इस योजना का लाभ उठाने के लिए आधार या वोटर कार्ड, अद्यतन लगान रसीद, एलपीसी, लीज इकरारनामा, नजरी नक्शा, पासबुक, एफडी जिस पर प्रथम और अंतिम पृष्ठ पर राशि अंकित हो, सरकारी संस्थानों से बकरी पालन प्रशिक्षण प्रमाण पत्र, जाति प्रमाण पत्र, पैन कार्ड, आवास प्रमाण पत्र होना चाहिए। ये जानकारी आईपीआरडी के जरिए दी गई है। मौसम विभाग ने पूरे Bihar में आज बारिश के आसार जताए हैं। खासकर उत्तर पश्चिम और उत्तर मध्य Bihar में एक या दो स्थानों पर भारी बारिश का अलर्ट जारी किया गया है। वहीं उत्तर पूर्व, दक्षिण पश्चिम, दक्षिण मध्य और दक्षिण मध्य Bihar में भी कुछ स्थानों पर बारिश की संभावना बनी हुई है। मौसम विभाग ने लोगों से अपील की है कि वे सतर्क और सावधान रहें। इस दौरान अधिकतम तापमान 34 से 36 और न्यूनतम तापमान 26 से 28 के बीच रहने की आसार है। सरकारी जमीन के गलत jamabandi में लिप्त राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग के अवकाश प्राप्त अधिकारियों और कर्मचारियों के खिलाफ कार्रवाई की जाएगी। अपर मुख्य सचिव दीपक कुमार सिंह ने सभी अपर समाहर्ताओं को निर्देश दिया है कि वे ऐसे दोषियों की पहचान करें और उनके खिलाफ प्राथमिकी दर्ज कराएं। इस संबंध में विभाग की समीक्षा बैठक में पाया गया है कि अंचलाधिकारी और राजस्व कर्मचारियों के स्तर पर jamabandi के कई मामले लंबित हैं। अपर समाहर्ताओं को अपने अधीन के अंचलों का नियमित निरीक्षण करने का भी निर्देश दिया गया है।
इसके अलावा दाखिल खारिज के मामलों में अंचल अधिकारियों को मंतव्य दर्ज करने की भी सख्त हिदायत दी गई है। दोषियों की पहचान और कार्रवाई के लिए सभी आवश्यक जानकारी विभागीय पोर्टल पर अपलोड की जाएगी। भारत और बांग्लादेश के बीच होने वाली टेस्ट सीरीज आज से शुरू हो रही। फैंस के बीच इस सीरीज को लेकर जबरदस्त का उत्साह है। दोनों टीमों के बीच अब तक तेरह टेस्ट मुकाबले खेले जा चुके हैं, जिसमें भारत ने 11 टेस्ट जीते हैं और दो ड्रॉ रहे हैं। बता दें कि पहला टेस्ट चेन्नई के एम ए चिदम्बरम स्टेडियम में आज सुबह साढ़े नौ बजे से शुरू हो रहा है, जिसका टॉस आधा घंटा पहले होगा। वहीं दूसरा टेस्ट कानपुर के ग्रीन पार्क में 27 सितंबर से खेला जाएगा। अगर आप इन मैचों को फ्री में देखना चाहते हैं तो जियो सिनेमा पर लाइव स्ट्रीमिंग का आनंद ले सकते हैं। भारतीय रेलवे में वेटिंग टिकट के साथ यात्रा करना अब महंगा पड़ जाएगा। आप जानते हैं कि भारतीय रेलवे में रिजर्वेशन की दो श्रेणियां होती है, एक तो ऑनलाइन और दूसरा ऑफलाइन होता है। अगर कोई यात्री ऑनलाइन टिकट बुक करता है और वे वेटिंग में चला जाता है तो ये अपने आप कैंसिल हो जाती है, लेकिन ऑफलाइन बुकिंग में ये स्थिति अलग होती है। ऑफलाइन वेटिंग टिकट लेकर यात्रा करने वाले यात्री अक्सर आरक्षित डिब्बों में देखे जाते हैं, लेकिन ऐसा करना अब आपके लिए महंगा साबित हो सकता है। रेलवे प्रशासन ने यह साफ स्पष्ट किया है कि अगर आप वेटिंग टिकट के साथ सफर करते पकड़े जाते हैं तो आप पर चार सौ चालीस रुपए का जुर्माना लगाया जा सकता है। इतना ही नहीं, टीटी आपके सफर को रोक भी सकता है और आपको अगले स्टेशन पर उतारने का अधिकार भी रखता है। बिहार विधान परिषद में पहली बार एक आठ सदस्यीय शिक्षा समिति का गठन किया गया है, जिसका उद्देश्य शिक्षकों की समस्याओं का समाधान करना है। इस समिति के अध्यक्ष उपसभापति प्रोफेसर राम बच्चन राय को बनाया गया है, जबकि संयोजक जदयू के राजीव कुमार सिंह हैं। इस समिति में जदयू, भाजपा, कांग्रेस और राजद के सदस्यों को शामिल किया गया है। सदस्य में कांग्रेस के मदन मोहन झा, भाजपा के नवल किशोर यादव, वीरेंद्र नारायण चौधरी, सर्वेश कुमार, निवेदिता सिंह और राजद के कुमार नागेंद्र शामिल हैं। विधान परिषद सचिवालय द्वारा जारी अधिसूचना के अनुसार ये समिति शिक्षा से संबंधित मुद्दों पर विचार विमर्श करेगी और आवश्यक निर्णय लेगी। संयोजक संजीव कुमार सिंह ने बताया कि लंबे समय से शिक्षकों की मांग थी और अब उनकी समस्याओं का समाधान किया जाएगा। अब आप चुटकियों में पेमेंट कर पाएंगे। बता दें कि एनपीसीआई यूपीआई लाइट के लिए एक नया फीचर लेकर आ रहा है, इसका नाम ऑटो टॉप ऑफ है। बता दें कि यूपीआई लाइट एक डिजिटल वॉलेट है जिसमें आप बिना यूपीआई पिन के छोटे लेन देन कर सकते हैं। इसका उपयोग करने के लिए आपको केवल अपने बैंक अकाउंट से पैसे डालने होते हैं और आप आसानी से भुगतान कर सकते हैं। जब भी आपका यूपीआई लाइट बैलेंस एक निश्चित सीमा से नीचे जाएगा, आपका लिंक किया हुआ बैंक अकाउंट स्वचालित रूप से टॉप अप करने लगेगा। उदाहरण के तौर पर अगर हम आपको समझाएं तो आपने अगर सौ रुपए का न्यूनतम बैलेंस सेट किया है तो आपका वॉलेट बैलेंस सौ रुपए या इससे कम होते ही आपके बैंक से पैसे ट्रांसफर हो जाएंगे।
अक्षय कुमार ने अपनी आने वाली फ़िल्म भूत बंगला का मोशन पोस्टर जारी कर दिया है, जो एक हॉरर कॉमेडी होगी। अब खबरें ये आ रही हैं कि वे एक और कॉमेडी फ़िल्म लेकर आ रहे हैं और कहा ऐसा भी जा रहा है कि इस फ़िल्म में उनके साथ बिहारी अभिनेता पंकज त्रिपाठी भी होंगे। रिपोर्ट के मुताबिक ये कहानी जो है चार अंडरडॉग्स पर आधारित होगी। तो दोनों को बड़े पर्दे पर एक साथ देखना लोगों को काफी पसंद आ सकता है। इसमें एक देश एक चुनाव को Modi Cabinet से बीते दिन मंजूरी मिल गई है। बता दें कि वन नेशन वन इलेक्शन के लिए एक कमेटी बनाई गई थी, जिसके चेयरमैन पूर्व राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद थे। कोविंद ने अपनी रिपोर्ट इस पर Modi Cabinet को दी, जिसके बाद उसे सर्वसम्मति से मंजूर कर दिया गया। हालाँकि इसके बाद आगे का सफर आसान नहीं होने वाला है। इस इसके लिए संविधान संशोधन और राज्यों की मंजूरी भी जरूरी है, जिसके बाद ही इसे लागू किया जाएगा। Bihar ने जीएसटी संग्रह में नया मुकाम किया हासिल। पिछले वित्तीय वर्ष में राज्य में जीएसटी संग्रह में 18 प्रतिशत की बढ़ोतरी हुई है। Bihar देश के शीर्ष पाँच राज्यों में अपना जगह बना लिया है। बता दें कि पिछले छह वर्षों में Bihar के कर संग्रह में 122 प्रतिशत की वृद्धि हुई है। बीते दिन संजय कुमार सिंह वाणिज्य कर विभाग के सचिव सह राज्य कर आयुक्त ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में बताया कि 2017-18 में Bihar का कर संग्रह 17,236 करोड़ रुपए था, जो 2023-24 में बढ़कर अड़तीस हजार एक सौ अंठानवे करोड़ रुपए हो गया है। Pitru Paksha Mela में Pinddaan Gaya mobile app ऐसे करेगा आपकी सहायता। अगर आप Pitru Paksha Mela जा रहे हैं तो Pinddaan Gaya mobile app आप अपने मोबाइल में जरूर डाउनलोड कर लीजिएगा। Pinddaan Gaya mobile app में कई प्रकार की सुविधाएँ उपलब्ध हैं। आप इस ऐप के माध्यम से आसन की जानकारी, स्वास्थ्य शिविर, पुलिस, बस पड़ाव, वेदी घाट, सरोवर, बैंक, एटीएम, पेट्रोल पंप की जानकारी जो है प्राप्त कर सकते हैं। इस दौरान अगर किसी तीर्थयात्री को किसी प्रकार की समस्या आ रही है तो वे अपनी समस्या के समाधान के लिए हमारे स्क्रीन पर दिखाए गए नंबर पर कॉल कर सकते हैं। ये जानकारी आईपीआरडी के जरिए दी गई है। Bihar में अनुभवहीन शिक्षकों की नियुक्ति पर विवाद। Bihar लोक सेवा आयोग द्वारा प्रधान शिक्षक और प्रधानाध्यापकों की अस्थायी नियुक्ति की प्रक्रिया में कुछ शिक्षकों को अनुभवहीनता के बावजूद प्रभारी प्रधानाध्यापक बनाया जा रहा है। इस पर Bihar माध्यमिक शिक्षक संघ के महासचिव शत्रुघ्न प्रसाद सिंह ने निदेशक से मिलकर ज्ञापन सौंपा है। सिंह ने कहा कि 10 से 18 वर्षों के अनुभवी शिक्षकों को अस्थायी नियुक्ति तक उनके पद पर बनाए रखा जाए। इसके अलावा विद्यालयों में अवकाश तालिका की अनदेखी से कई समस्याएँ उत्पन्न हो रही हैं। उन्होंने निदेशक से पूर्व की अवकाश तालिका में कटौती न करने और आंतरिक परीक्षा संचालन का अधिकार विद्यालयों को लौटाने की अपील की है।
रिश्वत लेते रोहतास के कर्मचारी का वीडियो हुआ वायरल। Bihar के रोहतास जिले से एक गंभीर मामला सामने आया है, जहां सासाराम स्थित चकबंदी कार्यालय में कर्मचारी का रिश्वत लेते हुए वीडियो सोशल मीडिया पर जमकर वायरल हो रहा है। इस वीडियो में कर्मचारी लोगों से 20 और 40 रुपए लेकर उनका काम कर रहा है, जिसका वीडियो तेजी से वायरल हो रहा है। हालांकि Bihari news इस वायरल वीडियो की पुष्टि नहीं करता है। बता दें कि स्थानीय लोगों का कहना है कि सर्वे काम शुरू होने के बाद से ये समस्या जो है बढ़ गई है और कई विभागों में रिश्वतखोरी का सिलसिला चल रहा है। वहीं चकबंदी के उप निदेशक चंद्रशेखर प्रसाद सिंह ने इस मामले की जांच के लिए एक टीम का गठन किया है। लैंड फॉर जॉब मामले में जेडीयू प्रवक्ता ने तेजस्वी यादव पर साधा निशाना। सीबीआई ने लैंड फॉर जॉब मामले के मनी लॉन्ड्रिंग केस में पूर्व मुख्यमंत्री लालू प्रसाद यादव, तेजस्वी यादव सहित आठ आरोपियों को समन जारी किया है। इस पर Bihar में सियासी हलचल तेज है। जेडीयू के प्रवक्ता नीरज कुमार ने तेजस्वी यादव पर तंज कसा है और कहा कि अब उन्हें अपनी विदेश यात्रा स्थगित करनी पड़ेगी। नीरज कुमार ने तंज करते हुए ये भी कहा कि विदेश यात्रा का अधिकार तो है, लेकिन कोर्ट को बताना होगा कि वे कहाँ जा रहे हैं। उन्होंने कहा कि Tejashwi London school of economics तो नहीं जा रहे हैं, वह लेक्चर तो नहीं है। तेजस्वी यादव को विदेश यात्रा स्थगित करके कोर्ट में पेश होना होगा। मरीजों का स्वास्थ्य रिकॉर्ड अब होगा डिजिटल। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री जेपी नड्डा ने देश के स्वास्थ्य क्षेत्र में एक नई पहल की है। उन्होंने अस्पतालों के लिए नई गाइडलाइन जारी की है, जिसके तहत मरीजों को स्वास्थ्य का पूरा डिजिटल रिकॉर्ड रखा जाएगा। बता दें, कुछ दिन पहले ही उन्होंने एक मेडिकल हेल्थ पोर्टल भी लॉन्च किया था, जिसमें देश के मशहूर डॉक्टरों को शामिल किया गया है। इस पोर्टल के माध्यम से मरीजों और डॉक्टरों दोनों का रिकॉर्ड अब डिजिटल रूप से रखा जाएगा। स्वास्थ्य मंत्री जेपी नड्डा ने बताया कि एनएमसी के तहत सभी एलोपैथिक डॉक्टरों को अपने आधार कार्ड से लिंक कर एक अकाउंट खोलना होगा। इसमें उनका मोबाइल नंबर और डिग्री भी शामिल होगी। सरकारी दफ्तर से शराब की 135 बोतलें बरामद। Bihar में शराब पीना और उसका व्यापार करना दोनों ही गैर कानूनी है। बावजूद इसके अवैध कारोबार थमने का नाम नहीं ले रहा है। बीते दिन मुजफ्फरपुर जिले के पारू इलाके में सरकारी दफ्तर से 135 बोतलें विदेशी शराब बरामद की गई। मद्य निषेध एवं उत्पाद शुल्क विभाग के निरीक्षक शिवेंद्र कुमार ने बताया कि छापेमारी के दौरान महिला मुखिया के पति समेत सात लोगों को गिरफ्तार किया गया है। कृषि मंत्री शिवराज सिंह चौहान ने Bihar को दी बड़ी सौगात। केंद्रीय कृषि और किसान कल्याण मंत्री शिवराज सिंह चौहान ने बीते दिन किसानों के लिए कई महत्वपूर्ण घोषणाएं की। दिल्ली में Bihar के कृषि मंत्री मंगल पांडे के साथ हुई उच्च स्तरीय बैठक में किसानों के उत्थान के लिए कई निर्णय लिए गए। बैठक में Bihar के कृषि उत्पादों के निर्यात को बढ़ावा देने के लिए एपीडा का ऑफिस Bihar में खोलने का निर्णय लिया गया।
शिवराज सिंह चौहान ने बताया कि पीएम नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में Bihar के किसानों के विकास के लिए हर संभव प्रयास किए जा रहे हैं। उन्होंने हाइब्रिड बीजों के लिए केंद्रीय सहायता और राष्ट्रीय कृषि विकास योजना में अधिक आवंटन की बात भी की। एक देश एक चुनाव ध्यान भटकाने वाली। मनोज झा बोले, एक देश एक चुनाव ध्यान भटकाने वाली। मोदी सरकार ने एक देश एक चुनाव को लेकर एक महत्वपूर्ण कदम उठाया है। बुधवार को हुई कैबिनेट बैठक में रामनाथ कोविंद की अध्यक्षता वाली कमेटी की रिपोर्ट को मंजूरी मिल गई है। हालांकि इस फैसले की आलोचना भी की जा रही है। राज्यसभा सांसद मनोज झा ने इसे ध्यान भटकाने वाला बताया है। उन्होंने कहा कि वन नेशन वन इलेक्शन का विचार पहले से ही मौजूद था और इसका मुद्द और इसका उद्देश्य असली मुद्दों से ध्यान हटाना है। प्रशांत किशोर का बड़ा ऐलान। जनसुराज अभियान के सूत्रधार प्रशांत किशोर ने Bihar विधानसभा चुनाव 2025 के लिए अपनी पार्टी के संविधान में एक महत्वपूर्ण प्रावधान जोड़ने का ऐलान किया है। उन्होंने बताया कि जनसुराज देश की पहली पार्टी होगी जिसमें मतदाताओं को राइट टू रिकॉल का अधिकार दिया जाएगा। इसका मतलब है कि यदि कोई निर्वाचित प्रतिनिधि जनता की उम्मीदों पर खरा नहीं उतरता है तो मतदाता उसे उसके कार्यकाल की समाप्ति से पहले ही हटाने का विकल्प रखेंगे। प्रशांत किशोर ने स्पष्ट किया कि अगर उनकी पार्टी सत्ता में आती है तो 2025 में Bihar में शराबबंदी कानून को पूरी तरह से समाप्त कर दिया जाएगा। कई कारणों से दर्ज है भारत के इतिहास में आज की तारीख। आज ही के दिन अठारह में स्वामी विवेकानंद ने शिकागो, अमेरिका के विश्व धर्म संसद में ऐतिहासिक भाषण दिया था। आज आज ही के दिन उन्नीस सौ बासठ में भारत की उत्तरी सीमा पर चीन द्वारा आक्रमण किया गया था। आज ही के दिन सन 2014 में एप्पल आईफोन 6 की बिक्री शुरू हुई थी। आज ही के दिन उन्नीस सौ उनासी में भारतीय तीरंदाज सत्यदेव प्रसाद का जन्म हुआ था। आज ही के दिन उन्नीस सौ पैंसठ में सुनीता विलियम्स अंतरिक्ष एजेंसी नासा के माध्यम से अंतरिक्ष जाने वाली भारतीय मूल की दूसरी महिला बनी थी। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब आप लोगों में से बहुत लोगों ने हमारे कमेंट बॉक्स सेक्शन में लिखकर दिया है। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है विजय राम, सपना कुमारी, मोहम्मद अरमान, रवि मोहन वर्मा, मुन्ना कुमार राम, बाबूलाल मरांडी, राजकिशोर महतो, कुश कुमार यादव, रंजीत मिश्रा, जूली पटेल, नौसाद रजा, संजीव कुमार, मोहम्मद अजमेर, विपिन सिंह। इसी के साथ बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। और आज का सवाल है, हमारे द्वारा एक से चौदह तक दिखाए गए खबरों का फॉर्मेट आपको पसंद आया या चौदह से पच्चीस तक दिखाए गए खबरों का फॉर्मेट आपको पसंद आया, इसके बारे में जरूर फीडबैक दीजिएगा, क्योंकि हम खबरों को बेहतरीन तरीके से आपके सामने पेश कर सकें। इसके साथ ही जाते जाते एक सवाल छोड़े जाते हैं, भारत बांग्लादेश टेस्ट सीरीज में किस क्रिकेट टीम की जीतने की संभावना है?
इसका जवाब जरूर दीजिएगा। आज के लिए इतना ही। बिहार के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहिए Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब चैनल पर देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और अगर आप फेसबुक पेज पर देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक और फॉलो जरूर करिएगा। धन्यवाद।